हेलो भाइयों, एक बार फिर से आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल में। इस वीडियो के अंदर अपने पर बात करेंगे जो आज के दिन ECS T10 CROATIA का मैच नंबर 11 होगा, जो खेला जाएगा यहाँ पर SOS versus Zagreb Warriors के बीच में। मुकाबला जो है दोपहर में 12 बजे स्टार्ट होगा और मैच जो है सेम वेन्यू पर खेला जाएगा। इस मैच की मैं आपको सारी जानकारी वीडियो में दूंगा जिससे आपको टीम बनाने में हेल्प मिले। बस आपको करना कुछ नहीं है, वीडियो जो है लास्ट तक वॉच करना है। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है भाइयों कि अगर आपने अब तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो सबसे पहले आपको टेलीग्राम चैनल को जरूर से ज्वाइन कर लेना है। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है, एक तो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, दूसरा कमेंट सेक्शन के अंदर पहले कमेंट में टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको टॉप पर पिन किया हुआ मिल जाएगा। तो दोनों जगह से जाकर आप आसानी के साथ टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। ज्वाइन होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि लास्ट मोमेंट अपडेट सारी के सारी आपको टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी, जैसे कि ऑफिशियल बैटिंग ऑर्डर वहां पर आएगा जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, न्यू प्लेयर्स के स्टैट्स और सबसे ज़रूरी चीज़ फाइनल टीम भी आपको टेलीग्राम चैनल पे ही देखने को मिलेगी। अब देखो पहले बात कर लेते हैं वेन्यू की। तो देखो सेम वेन्यू पर मैच होगा, 10 मुकाबले हो चुके हैं, 5 जीते बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने 2 मैचेस, 3 मैच यहाँ पर नो रिजल्ट रहे हैं। तो यहाँ पर ना बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम को अब तक एडवांटेज रहा है। एवरेज स्कोर 70 से 100 के बीच में यहाँ पर बनता है। अब देखो पहले बात कर लेते हैं जगरेब वॉरियर्स की टीम की। अब जगरेब वॉरियर्स की टीम की तरफ से अगर आप लास्ट मैच जो इनका हुआ ना, वहां पर इनकी तरफ से ओपन किया अभिषेक अवस्थी और संदीप सिंह, फिर आए यहाँ से अलेन मैकडेलनिक, वेदरान जेंको, नरेंद्र चंद्रा, निखिल देसाई, शाजिद खान, स्टेपी पेरिशा, पीटर बोसंजक, यहाँ से आप देखोगे रंजीत भारती और मोहम्मद रिफत। तो ये इनकी टीम का लास्ट मैच के अंदर प्लेइंग इलेवन था विद बैटिंग ऑर्डर। अब यहाँ पर इन सभी प्लेयर्स के इसी बैटिंग ऑर्डर के साथ में अपन स्टैट्स भी देख लेते हैं, जिससे अपन को एक एक चीज क्लियर हो जाएगी कौन से प्लेयर अपने लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे और कौन से प्लेयर उतने इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे। तो पहली बात तो देखो इनकी टीम ने आप ध्यान से देखोगे तो लास्ट के जो इनकी टीम ने 5 मैच खेले उसमें से 4 हारी और सिर्फ एक मुकाबला इनकी टीम जीती है। स्टैट्स की बात करूं तो अभिषेक अवस्थी और संदीप सिंह ओपन कर रहे हैं। अभिषेक अवस्थी देखो हर मैच में ओपन नहीं करता, कभी-कभी नीचे भी बैटिंग करता है, लेकिन दो बड़ी बात है इसकी, ध्यान से सुनना। एक तो डेथ के अंदर बॉलिंग करवाता है और दूसरी बात कभी-कभी ओपन भी आता है, तो इंपॉर्टेंट प्लेयर है। लास्ट के जो 4 मैच इसने खेले वहां पर 7 ओवर डाल के 4 विकेट है और बल्ले से 34 not out है, 0 है और 1 रन है। संदीप सिंह ओपन करता है लेकिन इसकी प्रॉब्लम क्या है कि स्लो बहुत ज्यादा बैटिंग करता है, 4 2 14 15 5 है। यहाँ पर एलन मैकडेलनिक एक 30 की पारी है, लेकिन उसके अलावा 0 0 विकेट 8 रन, कुछ खास नहीं किया इसने। वेदरान जैन को आपके लिए आज के दिन का पहला ट्रम्प रहेगा क्योंकि ये बहुत ही अच्छा बॉलर है और दूसरी बात है बैटिंग में भी तो वन डाउन कर रहा है। 2 मैच में आप देखोगे 3 ओवर डाल के विकेट लेस है, बल्ले से 9 बैटिंग 2 और 10 है। आप देखो 2023 में 24 टी में 12 रन 15 विकेट है। नरेंद्र चंद्रा ये भी बहुत अच्छा बॉलर है, विकेट लेता है, 3 मैच में 3 विकेट है, बल्ले से 9 1 और 3 रन की पारी है। निखिल देसाई लास्ट मैच खेला 0 रन 1 विकेट था।
तो यहाँ से देखो अभिषेक अवस्थी, वेदरान जैनको, नरेंद्र चंद्रा इंपॉर्टेंट है, ये तीन प्लेयर तो मैं रखूंगा, लेकिन इसके अलावा निखिल देसाई को मैं रखूंगा अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग करती है। अगर इनकी टीम पहले बैटिंग करती है उस कंडीशन के अंदर आप निखिल देसाई को छोड़ के संदीप सिंह को ट्राई कर सकते हो, क्योंकि थोड़े बहुत आपको बैटिंग से पॉइंट दे देगा। बाकी जो यहाँ पर नेक्स्ट प्लेयर है साजिद खान, ये भी अच्छा बॉलर है, दो मैच में एक विकेट है, चार ओवर डाल के बल्ले से एक और एक किया है इसने। यहाँ पर स्टिप पेरिशा जीरो रन है। पीटर बोसनजक है, नौ बैटिंग दो not out, now batting दो अठारह not out है। रंजित भारती है, यहाँ पर आप देख सकते हो तीन मैच में एक ओवर डाल के विकेट लेस है, बल्ले से यहाँ पर तीन और दो रन की पारी है। मोहम्मद रिफत कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है। तो यहाँ से सिर्फ एकमात्र प्लेयर है टीम में रखने लायक साजिद खान, जिसको आप टीम में रख सकते हो, बाकी कोई ऐसा प्लेयर नहीं है जिसको अपन टीम में रखें। ये इनके बेंच के प्लेयर है, ये भी इनके बेंच के प्लेयर है, ये भी इनके बेंच के प्लेयर है और ये भी इनके बेंच के प्लेयर है। लास्ट मैच में इनकी तरफ से स्टार्टिंग ओवर डाले थे अभिषेक अवस्थी, साजिद खान और वेदरान जैंको। डेथ के अंदर आए थे अभिषेक अवस्थी, वेदरान जैंको, निखिल देसाई। अब देखो बात करेंगे दूसरी टीम यहाँ पर सर ओलिवर की टीम की, जो कि इनका पहला मुकाबला होने वाला है इस टूर्नामेंट का। इनकी तरफ से देखो ओपन कर सकते हैं सिराज दिलबर और कासिर सईमी, फिर आ सकते हैं सैम हॉक्टन। ध्यान रखना सैम हॉक्टन ओपन भी करता है और कभी-कभी नंबर सात आठ में भी आता है, तो देखना होगा बैटिंग ऑर्डर में कहां पे मेंशन रहता है। मोहम्मद बुर्रान, मानव नायक, कृष्णा अधिकारी, एंड्रयू क्रॉम्ब, इवान स्लिप स्लिपसेविक, यहाँ से मैथ्यू जॉनसन, रंजीत कुमार मुर्गन और ऋतुराज सावंत। तो ये इनकी टीम का प्लेइंग इलेवन रह सकता है और इस बैटिंग ऑर्डर के साथ इनके प्लेयर बैटिंग कर सकते हैं। बाकी कंफर्म तो अपन को ऑफिशियल बैटिंग ऑर्डर से ही होगा। अब देखो सिराज दिलबर अगर ओपन करता है तो बढ़िया प्लेयर है। आप देखो ओवरऑल इसने इक्कीस टी टेन खेले, दो सौ छियासी रन है, लेकिन दो हज़ार चौबीस के अंदर बारह मैच में एक सौ पंचानवे रन और सत्रह का एवरेज है। रिसेंट फॉर्म सोलह छह आठ तेरह छब्बीस बढ़िया है। कासिर सईमी है, ऑलराउंडर प्लेयर है, बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों चीजें करता है। आप देखो दो हज़ार चौबीस में तेरह टी टेन में दो सौ संतानवे रन, सत्ताईस कवरेज और पांच विकेट इसके नाम है, बारह ओवर डाल के। रिसेंट फॉर्म एक जीरो विकेट, जीरो एक विकेट, चालीस जीरो विकेट, सैंतीस है। सैम हॉक्टन देखो अगर टॉप थ्री में खेल रहा है तो बिल्कुल टीम में रखना, लेकिन अगर ये मेंशन है नंबर छह सात पे तो आप इसको ड्रॉप कर सकते हो। ओवरऑल इसके नाम सात टी टेन में आठ सौ बानवे रन, पंद्रह विकेट है, कभी कभी बॉलिंग भी करवाता है, लेकिन दो हज़ार चौबीस के अंदर पांच मैच में सत्तासी रन, तियालीस का एवरेज है। रिसेंट फॉर्म एक बीस चार जीरो है। मोहम्मद बुर्रान है, ये बॉलिंग करवा सकता है, हालांकि ओवर इसके कटते हैं लेकिन बॉलिंग करवाता है। दो हज़ार चौबीस में बीस मैच में एक सौ बानवे, तेरह विकेट है, सत्रह ओवर डाल के। रिसेंट फॉर्म सात जीरो विकेट, नौ बैटिंग, नौ बैटिंग, एक और जीरो विकेट है। मानव नायक विकेट टेकर स्पिनर है, अड़तालीस टी टेन में ओवरऑल दो सौ चौसठ रन, इकतालीस विकेट है, जबकि दो हज़ार चौबीस में चार मैच में उनतालीस, तीन विकेट है। रिसेंट फॉर्म सत्ताईस जीरो विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट, बारह दो विकेट है। कृष्णा अधिकारी बारह टी टेन में यहाँ पर आप देखोगे एक सौ नौ रन, दस का एवरेज, जीरो विकेट है। रिसेंट फॉर्म एक आठ अठारह नौ बैटिंग जीरो है। तो यहाँ से अगर यही बैटिंग ऑर्डर रहता है तो इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे सिराज दिलबर, कासिर सईमी, सैम हॉक्टन, मोहम्मद बुर्रान, मानव नायक। ये पांच प्लेयर इंपॉर्टेंट रहेंगे अगर इस सेम बैटिंग ऑर्डर रहता है। एंड्रयू क्रॉम्ब है, काफी नीचे खेल रहा है, अड़तीस टी टेन में एक सौ रन, 2024 में 10 मैच में 11 run, recent form no batting 5, no batting no batting no batting है। इवान स्लिप सेविक है, इसके नाम भी 16 टी टेन में 6 ही रन है, रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो ज्यादातर मैच में नो बैटिंग है। मैथ्यू जॉनसन 20 टी टेन में 21 रन, 0 विकेट है, एक ओवर डाल के, रिसेंट फॉर्म 0 विकेट 10 1 no batting no batting है। रंजित कुमार मुर्गन 8 टी टेन खेला है, 14 रन है और 0 विकेट है, एक ओवर डाल के, रिसेंट फॉर्म 6 नो बैटिंग 5 0 विकेट नो बैटिंग है। ऋतुराज सावंत ये एक बॉलर है जिसको आप टीम में सीधे सीधे रख लेना, 22 मैच में 16 विकेट है और 2024 में 6 मैच में 4 विकेट है, 6 ओवर डाल के, रिसेंट फॉर्म 1 विकेट 0 विकेट 1 विकेट नो बैटिंग नो बैटिंग है। तो यहाँ से सिर्फ एकमात्र बॉलर है ऋतुराज सावंत जिसको आप टीम में रख सकते हो, बाकी 5 प्लेयर मैंने आपको पहले इनके इंपॉर्टेंट बताए थे। अब देख लेते हैं इनके बेंच के प्लेयर कि भाई बेंच पर कौन कौन से प्लेयर हैं। तो बेंच पर है इगन दंतीज है, इसके नाम 24 टी टेन में यहाँ पर 41 रन 2 विकेट है, 5 ओवर डाल के, और 2024 के अंदर अगर आप देखोगे 7 मैच में 6 रन 1 विकेट है। रिसेंट फॉर्म नो बैटिंग 6 1 विकेट नो बैटिंग नो बैटिंग है, ये भी कभी कभी बॉलिंग कराता है। अब्दुल बशीद है, 5 टी टेन में 2 रन 3 विकेट है, 4 ओवर डाल के, रिसेंट फॉर्म 2 विकेट 2 रन 1 विकेट 0 विकेट 0 विकेट है। और यहाँ से राजा फैजान है, 11 टी टेन में 13 रन 5 विकेट है, रिसेंट फॉर्म 1 wicket no batting no batting 0 wicket no batting है। एंथनी रजमिलिक है, 2 मैच खेला है टी ट्वेंटी में अपने क्लब के लिए, 6 रन और 0 विकेट है, 2 ओवर डाल के। यहाँ से मनीष मधु है, अपने क्लब के लिए एक टी ट्वेंटी का मैच खेला उसमें 7 रन है। शेख सिद्धू 3 मैच खेला अपने क्लब के लिए जिसमें 4 विकेट है, 11 ओवर डाल के। ध्यान रखना खेलेगा तो बॉलिंग करवा सकता है शेख सिद्धू। बाकी यहाँ पर जो नाथन ब्रिक्स है इसका मेरे को रिकॉर्ड मिला है, लेकिन ये थोड़ा सा डाउटफुल है इसलिए मैंने स्टार भी इसके पीछे लगाया हुआ है। ओवरऑल इसके नाम 13 मैच में 250 रन, 20 का एवरेज, 17 विकेट है। अगर ये रिकॉर्ड सही है और ये खेलता है तो बहुत अच्छा प्लेयर है। यहाँ से दोनों प्लेयर जो है इनके रिकॉर्ड मेरे को कहीं पर भी नहीं मिले हैं। इनकी तरफ से आपको स्टार्टिंग ओवर डालते नजर आने चाहिए ऋतुराज सावंत, मोहम्मद बुर्रान, डेथ में आने चाहिए कासिर सईमी और मानव नायक यहाँ पर डेथ के अंदर आने चाहिए। उम्मीद करूंगा आपको वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक कर देना और टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन होना बहुत जरूरी है क्योंकि देखो बैटिंग ऑर्डर जो आएगा स्पेशली SOS टीम का वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाना, लिंक जो है टेलीग्राम चैनल का आपको एक तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, दूसरा आप कमेंट सेक्शन में जाओगे तो वहां पर जो पहला कमेंट आपको मिलेगा उसमें भी आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। फिलहाल के लिए आप देख सकते हो मैंने डेमो टीम के अंदर विकेट कीपिंग सेक्शन से रखा है सैम हॉक्टन, अभिषेक अवस्थी, सिराज दिलबर, एन देसाई, कासिर सईमी, साजिद खान, मानव नायक, वेदांत जेंको, एन चंद्रा, एम बुरवान और ऋतुराज सावंत को मैंने रखा है। कैप्टन मेरे Kasir Saimi, vice captain A Awasthi. लेकिन फाइनल टीम मिलेगी आपको टेलीग्राम पे, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। वीडियो लास्ट तक देखने के लिए आप सबका धन्यवाद।